जय Hind, good evening, welcome to Study Power Point, this is ankitmaurya। आज है 31 अगस्त 2021 और इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। जैसा कि थंबनेल पे पढ़ के समझ गए होंगे, Ranking System, Ranking System को लाया जा रहा है engineering फील्ड में। आखिर Ranking System क्या होता है और इसके स्टू-, इसके मतलब आने से स्टूडेंट को कितना ज्यादा लाभ मिलने वाला है, कितना प्रॉफिट होने वाला है, इसके बारे में आज की वीडियो में बताने वाले हैं। क्योंकि यहाँ पे एक बहुत लेटेस्ट अपडेट आ रही है, मॉर्निंग में अपडेट दिखी थी, बट आपको पता है इसमें थोड़ा सा बिजी फिर से हम हो गए हैं, इस वजह से अपडेट नहीं पाए। लेकिन समझिए पहले है क्या Ranking System, आखिर इसे क्यों लाया जा रहा है, इसका कितना ज्यादा एडवांटेज होने वाला है। वीडियो को एंड तक देखिए और कंप्लीटली समझिए। This video is sponsored by Teen Patti Joy app. यहाँ पे गेम खेल के पैसे कमा सकते हैं। कैसे, आइए आज की download करने के लिए सबसे पहले डिस्क्रिप्शन वाले लिंक पे जाके वहां से download कर सकते हैं। और एक चीज, क्या गेम खेल के पैसे कमाए जा सकते हैं? बिल्कुल गेम खेल के पैसे कमाए जा सकते हैं, अच्छा खासा कमा सकते हैं, लेकिन कब? जब आपको नॉलेज है तो। तो इसलिए अच्छा खासा पहले नॉलेज ले लीजिए, उसके बाद इसको खेलें। साथ में इसकी प्राइवेट पॉलिसी वगैरह चेक करना बिल्कुल ना भूलें और साथ में अपने रिस्क पे खेलें। आइए बताते हैं। गेम को इंस्टॉल कर लेने के बाद कुछ इस तरीके का आपको इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे रजिस्टर वगैरह कर लीजिए। बाकी यहाँ पे देखिए कुछ कम गेम दिख रहे थे, ज्यादा गेम ऐड मतलब दिखने चाहिए, कुछ और इजी गेम्स होते हैं। यहाँ पे क्या करते हैं, कुछ बैलेंस ऐड करते हैं। यहाँ पे देखते हैं मैं 51 का सिर्फ ऐड कर रहा हूँ मनी, इससे क्या होगा, कुछ और एक्स्ट्रा हमारे यहाँ पे गेम्स खुल जाएंगे। देखते हैं काफी सारे गेम यहाँ पे खुल चुके हैं। इस तरीके का इंटरफेस है, रेफर करके भी कुछ पैसे कमा सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं रेफर करने पे कितना आपको मिल सकते हैं, सब कुछ यहाँ पे डिटेल्स आपको दिख जाएगी, ठीक है। और आप भी रेफर करके कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब देखिए आगे बताते हैं आगे किस तरीके, जैसे 5 फ्रेंड पे देखते हैं, 10 फ्रेंड, 20 फ्रेंड, इस तरीके से है। तो अब देख सकते हैं यहाँ पे लिंक कॉपी वगैरह करके आप यहाँ से शेयर करते हैं। अब देखिए गेम का कुछ इस तरीके की इंटरफेस है, काफी सारे यहाँ पे गेम आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। उसके बाद देख सकते हैं कि यहाँ पे हम एक गेम खेलेंगे जो कि ड्रैगन वर्सेस टाइगर है। अब देखिए इसमें यहाँ पे देखिए राउंड और कितने रुपीस लगाने सब कुछ दिया हुआ है। फर्स्ट में हमें 10 रुपए, सेकंड में 30 और तीसरे पे 70 और चौथे पे 150 और फिफ्थ पे 350, इस तरीके से लगाने हैं। तो देख सकते हो यहाँ पे हमने कुछ रुपए लगा दिए हैं। अब यहाँ पे देखते हैं कि हमारे रिजल्ट में क्या आता है और कौन विन होता है, ठीक है। इस तरीके से देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे विन हुआ टाइगर, ठीक है, कुछ इस तरीके का। अब इसके बाद देख सकते हैं अगेन हमने यहाँ पे बिट लगाते हैं कि कितना लगा देते हैं। चलिए यहाँ पे हमने कुछ लगा दिया है, ठीक है। यहाँ पे हमने 30 रुपए लगा दिया है। अब देखिए कुछ इस तरीके करना है। यहाँ देखिए स्क्रीन पे हमने एक चिपका दिया किस तरीके से आपको इसे खेलना है। बाकी ज्यादा नॉलेज आप यूट्यूब वगैरह से ले सकते हैं, सीख लीजिए तभी करना है, ठीक है। तो यहाँ आप देखते हैं इस तरीके से करना है। अब देखते हैं कौन जीतता है। हमने टाइगर पे लगाया था, ठीक है, कुछ रुपए। देखते हैं यहाँ पे इसने ये वाला जीत गया है। तो अब यहाँ पे हमारा कुछ क्या हुआ, कुछ पैसे मतलब ड्रैगन जीता है, तो ड्रैगन पे भाई हमें कुछ मिल गया जो जीता था, ठीक है। अब देखिए आगे चलते हैं। अब फिर से अगेन हम यहाँ पे कुछ रुपए लगा देते हैं, 10 रुपए के करीब, ठीक है। यहाँ पे हम कुछ रुपए और लगा देते हैं, फिर हम देखते हैं कि कितना क्या होता है, ठीक है। और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, देखिए अब सब कुछ लग रहा है।
यहाँ पे गाइस देखते हैं फाइनली रिजल्ट आ चुका है और यहाँ पे अगेन ड्रैगन जीत चुका है और देख सकते हैं हमारे कुछ पैसे और भी इंक्रीज हो चुके हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देख सकते हैं इस तरीके से आपको गेम खेलना है और इससे खेल के काफी अच्छा खासा रुपए कमा सकते हैं। अब देखिए विड्रा करने का भी सिंपल फंड है, यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर वगैरह सब कुछ भर दीजिए, Username आईएफएससी कोड वगैरह सब कुछ भर दीजिए और सभी डिटेल्स भरने के बाद, ठीक है, देख सकते हैं यहाँ पे हम सब डिटेल्स वगैरह भर रहे हैं। बाकी जितना हमारा अमाउंट था वो अमाउंट हम यहाँ पे ऐड करेंगे, ठीक है। उसके ऐड करने के बाद विड्रा ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, कुछ मिनट के अंतर्गत विड्रा हो जाएगा। बाकी यहाँ पे आप इनसे चैट भी कर सकते हैं अगर कोई प्रॉब्लम वगैरह आती है तो, ठीक है। तो इस तरीके से गेम खेल के पैसे कमा सकते हैं, बाकी अपने रिस्क पे ही खेलें और साथ में प्राइवेट पॉलिसी देखना ना भूलें। यहाँ पे देख सकते हैं सीधे डेडिकेटेड किया गया यूपी engineering कॉलेज को लेकर के, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम बात करें कि योगी सरकार का सबसे बड़ा फैसला भी इससे बताया जा रहा है। अब तक क्या किया जा रहा था, अब तक engineering कॉलेजों में लागू होने वाला रैंकिंग फ्रेमवर्क यहाँ पे रेडी वगैरह किया गया है, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पे नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क की तर्ज पर प्रदेश सरकार यूपी स्टेट में, ठीक है, इंस्टीट्यूशन रैंकिंग फ्रेमवर्क लागू करेगी। इसमें teaching, learning, research, graduation, outcome और वैश्विक स्तर पर संस्थान की भागीदारी को मूल्यांकन का आधार बनाया जाएगा। अब देखिए यहाँ सब कुछ इसी में लिखा हुआ है, इसकी डिटेल मैं नीचे बता रहा हूँ, स्टेप बाय स्टेप समझिए कि क्या है। देख सकते हैं नई दिल्ली के रिलेटेड अपडेट यहाँ पे देखने को मिली, लेकिन बात है यूपी के लिए, ठीक है। यूपी उत्तर प्रदेश की जो सरकार है, योगी सरकार ने शिक्षा के क्षेत्र में Ranking System लागू करने का फैसला कर ही लिया है, ठीक है। बता दें कि प्रदेश के राजकीय व निजी तकनीकी संस्थाओं की शैक्षिक गुणवत्ता उद्देश्य बढ़ाने के लिए यह कदम उठाया गया है। अब देखिए मैं बताता हूं यह क्यों उठाया गया, क्या चक्कर है। जैसा कि आपको पता होगा यह अभी engineering का आ गया, ना कि डिप्लोमा का आ गया है, लेकिन जल्द ही यह डिप्लोमा में भी आएगा, क्योंकि जब वहां पे कह सकते हैं कि एकेटीयू में आएगा, फिर उसके बाद इधर आ जाएगा आपके बीटीयूपी में आ जाएगा, उसके बाद आईटीआई वगैरह सब जगह जहां engineering फील्ड का काम होता है वो हर जगह आ जाएगा। अब देखिए ऐसा क्यों किया गया है। गवर्नमेंट कॉलेज के जो भी बच्चे होंगे उन्हें पता होगा कि भाई कितनी पढ़ाइयां होती हैं, कितने पैसे ऊपर से आते हैं और उन्हें क्या प्रोवाइड किया जाता है। अच्छी देखो पैसे ऊपर से सब कुछ आते हैं, लेकिन अच्छा भाई मतलब कॉलेज को बहुत ज्यादा फंड आ जाते हैं, लेकिन कॉलेज में भाई इंटर मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है, अच्छी व्यवस्था ही नहीं है, लैब अच्छे से नहीं चल रही है। तो हमने काफी चीजें देखी भी है इस तरीके के होते हैं। तो इसी को देखते हुए इस सिस्टम को लाया जा रहा है। अब इसमें देखिए मेनली किया क्या जाएगा, मेनली इसमें यही किया जाएगा जिस कॉलेज के, ठीक है, जो कॉलेज का नंबर अच्छा आएगा, जिस कॉलेज का इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा रहेगा, जिस कॉलेज में पढ़ाई अच्छी होगी, जिसका प्लेसमेंट अच्छा होगा, ऑल ओवर कहने का मतलब एक कॉलेज में जितनी भी चीजें होती हैं, ठीक है, वह सब कुछ अच्छा होगा भाई, उस पर ज्यादा ध्यान दिया जाएगा, यही चीज। अब इसमें देखो क्या प्रॉफिट स्टूडेंट और कॉलेज का, इसमें क्या होगा कि कॉलेज वाले अब थोड़ा सा जोर करेंगे, भाई अगर हम अच्छा काम करेंगे तभी हमारे यहाँ फंड आएंगे उतने अच्छे खासे, नहीं तो उतना नहीं आ पाएगा, ठीक है। तो इसको देख करके अच्छी एजुकेशन सिस्टम होंगे, कॉलेज की रैंक होगी। अब देखो कॉलेज के मतलब टॉप इतने में, टॉप इतने में, इस तरीके से कॉलेज होते हैं ना, इनकी भी रैंक आएगी। तो इससे क्या होगा कि एक स्टूडेंट को पता चल पाएगा यह कॉलेज मेरे लिए बेस्ट है, बेस्ट है बिल्कुल अच्छे से मतलब सबसे अच्छा यही कॉलेज है, तो उससे स्टूडेंट को कॉलेज चूज करने में बहुत आसानी होगी और इससे क्या होगा, उनको जो भी स्टडी करनी है, जो भी करना है, उसमें अच्छा नॉलेज वगैरह मिलेंगे। आगे देख सकते हैं यहाँ पे कहा जा रहा है, वहीं UP state institutional ranking framework के जरिए प्रदेश के तकनीकी संस्थानों की गुणवत्ता परखी जाएगी, ठीक है, वही जो हमने बताया यही सब मेनली है, ठीक है। इसी रैंकिंग के आधार पर संस्थानों को अनुदान दिए जाने की भी योजना है, ठीक है, मतलब क्या कहते हैं बोनस वगैरह ऐसा बोल सकते हो इस तरीके से। यह जानकारी सचिव प्राविधिक शिक्षा आलोक कुमार ने ट्वीट के जरिए दी है। देख सकते हैं आलोक कुमार द्वारा, जो कि इस समय एकेटीयू के सचिव हैं, ठीक है, यहाँ पे, लेकिन यह बीटीयूपी में भी आएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नीचे देखिए कहा गया है कि आलोक कुमार ने ट्वीट में लिखा है कि नेशनल इंस्टीट्यूशन रैंकिंग फ्रेमवर्क के तर्ज पर प्रदेश सरकार UP state institutional ranking framework लागू करेगी। इसमें टीचिंग को देखा जाएगा, कैसी पढ़ाई हो रही है इस कॉलेज में, मतलब जिस कॉलेज के होगा, लर्निंग कैसी है, बच्चे पढ़ कैसे रहे हैं, रिसर्च पे क्या काम चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, ग्रेजुएशन आउटकम तथा वैश्विक स्तर पर संस्थान की भागीदारी का मूल्यांकन का आधार बनाया जाएगा और रैंकिंग के आधार पर संस्थानों को अनुदान दिए जाने की भी योजना बनाई जाएंगी। यानी एक प्रकार से कहो कि प्रॉफिट दिखेगा तभी तो कोई काम करेगा, तो यहाँ एक प्रकार से देखा जाए तो प्रॉफिट वाला सिस्टम बनाया गया। मैं आपको एक एग्जांपल लेके बताता हूँ। जैसे कि मैं एक बार गया था एचडीएफसी बैंक। अब एचडीएफसी बैंक में गया तो वहां पे ना बिल्कुल कई लोग लगे थे। क्या करने के लिए लगे थे कि सर आपका खाता खुलवाने हैं, आपको क्या करने हैं, क्या प्रॉब्लम बताइए। तो वहां पे सब कुछ अच्छे से हो गया, कोई मुझे टाइमिंग ज्यादा नहीं लगी। लेकिन उसी तरीके से मैं गया एक दूसरी bank, Union Bank of India, वहां पे भाई कुछ पता ही नहीं चल रहा है कि कौन मतलब क्या कराना है क्या नहीं करना है। उसी तरीके स्टेट बैंक में भी गया था, तो इस तरीके से अच्छी व्यवस्था नहीं हो पाती। लेकिन वहीं पे एचडीएफसी में क्यों व्यवस्था, वहां पे पर पर्सन आप किसी कस्टमर को लाइए आपको अच्छी मतलब पैसे दिए जाएंगे। तो बस वही चीज यहाँ पे आ रहा है कि अगर कोई कॉलेज है अच्छा काम कर रहा है, उसकी हर चीज अच्छी है, तो भाई उसे अच्छा प्रॉफिट मतलब अच्छी चीजें दिखनी चाहिए, उसे टॉप मतलब टॉप कॉलेज में रखना भी जाए रखा भी जाएगा, जिससे कोई दिक्कत ना हो स्टूडेंट को भी और कॉलेज को भी। और इस तरीके से एक अच्छा चीज होगा कि भाई पढ़ाई वगैरह अच्छी होने वाली है, ठीक है, अगर इस तरीके का जल्दी ही लागू हो जाए। आप क्या सोचते हैं इस पे हमें कमेंट बॉक्स में बताइए, क्या Ranking System जल्द से जल्द लागू कर देना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ठीक है। बाकी ये वीडियो पसंद है तो इसको लाइक करें, नए हो तो आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। कोई डाउट कोई क्वेरी कुछ भी रह गया तो आप इंस्टाग्राम फॉलो करके पूछ सकते हैं, बाकी चैट सेशन में पूछ सकते हैं। मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।